तो गूड मॉनिंग दोस्तों मैं हूं इस वक्त रिकांग्प्यों में और रिकांग्प्यों में नौ डिस्ट्रिकत का एक भाग है तो आप मेरे पीछे जो इन मॉंट्यंज में जो वर्फ सा ओनने तो आप भी आ सकते हैं रिकांक्यो और यहां से बहुत ही सांगला जा सकते हैं कलपा जा सकते हैं और चिटकुल जा सकते हैं बहुत सारी जगाएं यहां पर आने के लिए आपको जो है पहले चंडीकड से बस लेनी होगी या ट्रेन शिमला के लिए शिमला से फिर आप यहां प तो मेरा पानी गरम हो गया मैं सुबस्वा सब्सक्राइब बाद पढ़िया मुन्ना और यह रिकाम क्यों वाली बस है इससे मैं कल आया था कि हमाचल ट्रांसपोर्ट का बस स्टेंड यहां पर ही कांक्यों में बहुत ही सुंदर जगह है इसी बस से मैं कल आया था और यह आद सूबा जा रही है और और कंड़क्टर सहाब कहीं दूसरी बस में चले गए राइबर शाब जा रहे है और मैं इस समय जा रहा हूं किल्पा कि तरफ और उपर देखता हूं कि क्या क्या मिलता है कल बाए मुझे मैंने जैकेट डाल ली है अलागी सुबा हो चुपी दूप निकल आई है पर उपर का महौल ठंडा हो सकता है तो कि वर्फदारी भी है उपर इसलिए मैंने वर्फदा अलाव जैकेट डाल ली है अलागी गर्मी लगे कि मुझे पता है 100% अब ही जा रहा हूँ मैं बस में कलपा नहीं नीचे आगा हूँगा पैदली और लोग बोले कि चड़ाई बहुत है तो इसलिए और नहीं ही लोग मैं दोस्तों हम लोग इस वक्त है कलपा पे मैंने रिकाउंक प्यों के रातमेस्टे किया था और वहां से सुबह साथ जे मुझे बस मिली है जो कि यहाँ पर वीराने में हम लोगों छोड़ दिया है बोलते हैं यही कलपा है और भाई मेरा आया है कहां से यह बाई आप चंडी गड़ते हैं चलो इनका जादा दूर नहीं है अब फिर भी दूर तो आई है सब्सक्राइब और पीछे देखिए माउंटेन देख सकते हैं इनकों देखने के लिए मैं आया हूं बहुत ही बहुत ही ना जारे भाई मजा आ गई मैंने सोच हो साम माइनस में होगा टंपरेचर पर ठीक है बड़ी है और यहां पर वो जो पॉइंट देख रहे हैं सन के अब यहां पर बर्फ है काफी तो अच्छा लग रहा देखके कि इतनी मैं जून में भी मैं में भी आपको बार पर देखने भी मिलती है तो मैं जिस स्थान से आता हूं फतेपुर से वहां पर टंपरेचर है लगवग 45 के राउंड और यहां पर है टंपरेचर एराउंड 10 तो अभी जो है दिन की शु काफी अच्छे व्यूस भी है और साथ ही साथ बहुत अच्छा लग रहा ठंडी हवाओं के साथ तो यह रहा आपका दोस्त अधित कुमा निशाद नसीवादियों का मजा लेते हुए हमें मिले हमारे एक मित्र जो की चंडीगर से आया है क्या ना मतायत भाई आपने गौरा मैं कल की चिंता नहीं करता उतनी सेविंग्स है मेरे पास मेरी फटी पड़ी है परसों को लेकर आप भी आईये कभी मजा आईगा आपको भी अदेश प्राइब आपको इसको लचीनी गाउ पाईद वालों के लिए सौटकट जो होता है यह रस्ता जो जा रहा है ना इसी से तो आप इसी रस्ते से आया हम लोग तो इसी रस्ते साय रहे प्ली वला रस्ता है है यह कर लो पहले हैं बड़े लोग रहे से करते हों अधम है इसी सी र zombi अनी तो बता हिँार जाएं आपका कर्लो एं के लिए सिन रूटकट जो है यह वह को एे सो नींते कुछ नहीं है वो तो आपको देख के पता चलेगा ऐसे कोई डिफाइंड नहीं उसका सही कह रहें आप तो अभी हम इस प्रोपर्टी पे बड़ा अपना जो है बड़े आराम से वीडियो करें बना रहें तो अब यह आ गए हैं और उसने के लिए पैदा हुए जिस्ति है जो कि पाड़ों क वीडियो का है वहां पर आपको एक शीवलिंग अगर नजर आ रहा हो कैमरे में तो आप जेख सकते हैं वो तकरीबन 80 फूट का है शीवलिंग पट इस कैमरे में जस्टिफाई नहीं हो पा रहा होगा जादा आप अपने रिस्क पर टेल सकते हैं कोई बात नहीं है तो बहीं पर पादे नहीं है नहीं है तो प्रफुल दो तीन मिलके पर फिर भी कभी कभार वह बंता नहीं है ना अच्छा कलपा कि अप पिछे आप और चिड देख सकते हैं एपल कपूरा और चिड है और कि व्यूज़ आप पीछे देखे देखे पहाणों की आनन्द में बहीं की प्रॉपर्टी पर मैं उपर चल चल ला था देखा ठाली पड़ा है तो हम लों फुरी दर के लिए आ गए तो भाईया भी आगे साथ में वो कलकता थे हैं कर दो ला देखे कर दो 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 झाल झाल